अध्यक्जी की आपने मुझे इतना महत्वपूर विशे सभापतल पे रखने के लिए अनुमती दी है एक बहुती खृदे विरादक घटना घटी है ओल्ड राजिंदर नगर में जहां पर नाले का पानी वो पूरा का पूरा बेस्मेंट में कोचिंग सेंटर के बेस्मेंट में भर गया और पूरा का पूरा बेस्मेंट जल्मगन होने के कारण तीन छात्रों ने अपनी जान गवा दि ये बच्चे तलेंगाना उत्तर प्रदेश और केरल से आये थे अध्यक जी ये दिल्ली में IS examination की तैयारी करने के लिए आई थे अपना भविश्व उज्वल करने के लिए आई थे लेकिन बहुत दुख से मुझे कहना पड़ता है कि दिल्ली सरकार की लापरवाही यहां तक कि आप राधेट लापरवाही के कारण इन बच्चो ने अपनी जान गवाती अध्यप जी the cause of death of these three students is the utter and absolute apathy of the Aam Aadmi Party ruling dispensation in Delhi the criminal negligence of the ruling dispensation of the Aam Aadmi Party in Delhi has caused the death of these three students एक दशक से आम आदमी party दिल्ली में सप्ता भोग रही है लेकिन दिल्ली वास्यों के लिए कोई काम नहीं कर रही अध्यक्षी पिछले दो सालों से नगर निगाब जानी MCD भी दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है दिल्ली जलबोड दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है ड्रेनेज की सफाई दिल्ली सरकार के नियंत्रण में है लेकिन इन्होंने न अपग्रेडेशन करी है न डीसिल्टिंग करी है नालो की एक बहुत important बात इसमें कहना चाहूंगी ओल्ड राजेंदर नगर में जो हुआ 22 जुलाई, 24 जुलाई दो दिन से लगातार वहाँ के स्थानिय विथायक, वहाँ के स्थानिय पार्शक वहाँ के अधिकारियों को लगातार स्थानिय निवासीज की शिकायत कर रहे थे विधायाग जी व्यंग तो कर रहे थे लेकिन उन्होंने कोई एक्षन नहीं लिया मेरा आपसे निवेधन है कि ग्रेम मंत्राले से अनुरोध करती हूँ कि एक जाच सम्ती बनाई जाई जहां पर ये जो दिल्ली सरकार जो केवल प्रचार प्रसार और भ्रष्टा चार में लिप्त है इसमें इंक्वाइरी बिठाई जाए दिल्ली की नालों के सभाई क्यों नहीं करी जाए दिल्ली जलबोट चर्मराती विवस्ता में क्यों है